सो हे गाइस, क्या हाल चाल, welcome back to another video. मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हो TechTalk. और यार यहाँ पे M31s जो है वो मेरे पास है और भर भर के आप लोगों के क्वेश्चंस आए थे यहाँ पे इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो के ऊपर, जहाँ पे मैंने पूछा था आप लोगों से कि आप जो भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो कमेंट करके बता दो, मैं पूरा पूरा आंसर करने की ट्राई करूंगा। और भाई यहाँ पे आ गए हम वीडियो लेके इसके आंसर्स की। तो भाई यार सबसे पहला और सबसे तगड़े वाला जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये था कि क्या इसके अंदर नॉक्स सिक्योरिटी देखने को मिलती है? मिलती है तो दिखाओ। मैंने वीडियो में बोला था अनबॉक्सिंग के टाइम पे कि हाँ इसके अंदर आपको नॉक्स सिक्योरिटी जो है वो देखने को मिल जाती है और काफी बवाल सा मिच गया था। कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई नहीं, इसके अंदर नॉक्स सिक्योरिटी नहीं मिलती, अगर मिलती है तो दिखाओ। तो भाई ऐसा है, जब आप फोन को जो है स्विच ऑफ करके ऑन करते हो, बूट करते हो, तो उस टाइम पे भी यहाँ पे आपको नॉक्स सिक्योरिटी का लोगो जो है वो लिखा हुआ मिलता है। और उसके बाद भी अगर आप यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स में जाते हो और अबाउट फोन में जाकर के सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में जाके चेक करोगे तो आपको वहां पे भी नॉक्स सिक्योरिटी का जो वर्जन है वो देखने को मिल जाएगा और लेटेस्ट वर्जन जो है वो नॉक्स सिक्योरिटी का आपको इस फोन के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी रही बात Secure Folder की, तो गाइज अगर यहाँ पे हम Secure Folder को सर्च करते हैं तो वो आपको देखने को नहीं मिलता। यार M30 के सीरीज के लिए जो है वो नॉक्स सिक्योरिटी आपको कुछ उसी तरह से मिलती है, थोड़ी कम करके दी गई है। जैसे कि आपको ए सीरीज के अंदर वन UI की ज्यादा फीचर्स देखने को मिलती हैं, उसी तरह ही नॉक्स सिक्योरिटी का जो यहाँ पे Secure Folder है वो M31s के अंदर नहीं दिया गया, लेकिन नॉक्स सिक्योरिटी यहाँ पे देखने को मिलती है। और जो सो कॉल्ड यूट्यूबर बोल रहे थे कि नॉक्स सिक्योरिटी नहीं आने वाली इस फोन के अंदर नहीं है, तो भाई जी हाँ, इसके अंदर आपको हार्डवेयर बेस्ड जो है वो नॉक्स सिक्योरिटी देखने को मिलती है। उसके बाद भैया पूछे जाने वाला सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये था कि क्या इसके अंदर NFC देखने को मिल जाता है या फिर क्या इसके अंदर जो है वो हमें HDR की सपोर्ट देखने को मिलती है। तो भाई नहीं, यहाँ पे NFC and HDR की सपोर्ट जो है वो इस फोन के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी। उसके बिना लोगों ने ये भी पूछा कि क्या इसके अंदर यहाँ पे हमें लाइट सेंसर देखने को मिल जाता है, तो जी हाँ, आपको इस फोन के अंदर जो है वो लाइट सेंसर दिया गया है यहाँ पे। एंड इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या इसमें हमें इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर ऑप्शन मिलता है देखने के लिए इंटरनल ऑडियो के साथ, जैसा कि हमें सैमसंग A50 के अंदर देखने को मिलता है। तो नहीं भाई, इसके अंदर आपको कोई भी ऐसा इंटरनल रिकॉर्डर नहीं दिया गया है यहाँ पे M series के अंदर। उसके बाद ये भी क्वेश्चन काफी ज्यादा पैदा हुआ कि क्या भाई इसके अंदर कोई हीटिंग इश्यूज देखने को मिल जाते हैं। तो भाई पबजी की वीडियो बनाई थी मैंने एक, उस वो आप देख सकते हैं, लिंक आई बटन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो नहीं भाई, मैंने इसके अंदर पाँच छः घंटे रेगुलर गेमिंग करी और मुझे कोई भी हीटिंग इश्यूज देखने को नहीं मिला। जो बैटरी का टेम्परेचर था वो 38 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा था यहाँ पे। अगर आप पबजी खेलते हो स्मूथ प्लस यहाँ पे एक्सट्रीम ग्राफिक्स के ऊपर, तो हीटिंग इश्यूज यहाँ पे बिल्कुल भी मुझे देखने को नहीं मिले। सर M31s की नेक्स्ट सेल कब आने वाली है? मैंने फोन ऑर्डर करना था, अमेज़न पे शो नहीं हो रहा।
बहुत सारे लोगों ने ये वाला क्वेश्चन पूछा है, तो यार मैं बता दूं यहाँ पे कि इसकी फर्स्ट सेल जो है वो निकल चुकी है, आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है फ़ोन और अभी अमेजोन के ऊपर अवेलेबल नहीं है। और इसकी नेक्स्ट सेल जो है वो मैंने काफ़ी ढूंढने की ट्राई करी बट मुझे नहीं मिला कि कब मिलेगी। बाकी जब भी इसकी नेक्स्ट सेल आएगी तो मैं इंस्टाग्राम के ऊपर स्टोरी डाल के आप लोगों को बता दूंगा, सो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। यूज़र नेम आपको स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां पे जाके फॉलो करना, मैं स्टोरी डाल दूंगा इसकी नेक्स्ट सेल के बारे में। उसके बाद भैया मैंने यहाँ पे पबजी रिव्यू के दौरान भी एंड अनबॉक्सिंग के टाइम पे भी बोला था कि ये जो स्नैपड्रैगन का चिपसेट है एक्सिनोस 9611, तो ये किस चिपसेट के साथ कंपेयर किया जा सकता है। तो मैंने बोला था कि यहाँ पे इसको हम स्नैपड्रैगन 720 के साथ जो है वो कंपैरिजन कर सकते हैं, और लोगों ने बोला था कि नहीं यार, कोई 65 बोल रहा था, कोई 7110 के साथ बोल रहा था। तो ऐसा नहीं है, देखो सिर्फ पबजी की परफॉर्मेंस ही यहाँ पे मैटर नहीं करती, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो एक प्रोसेसर को करनी होती हैं। अगर आप versus.com के ऊपर जाओगे या फिर गूगल पे आप कहीं भी सर्च करोगे तो आप देखोगे कि अगर इसका कंपैरिजन अगर इवन के स्नैपड्रैगन 720G के साथ भी किया गया है तो वहां पे विनर अनाउंस किया गया है एक्सिनोस के 9611 को। बट मैं यहाँ पे इसको विनर हालांकि नहीं मानता हूं क्योंकि स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर जो होते हैं ऑब्वियसली बेटर होते हैं, बट हाँ यार उसके साथ हम इसका कंपैरिजन कर सकते हैं। ये नहीं है कि इसका कंपैरिजन ही नहीं बनता यहाँ पे स्नैपड्रैगन 720G के साथ या स्नैपड्रैगन 720 के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन के इसके अंदर क्या हमें गुड लॉक देखने को मिलता है? तो नहीं भाई, ये एम सीरीज है, गुड लॉक जो है वो आपको ए सीरीज के अंदर देखने को मिलता है। बट मैं एक वीडियो लेके आने वाला हूं जल्दी जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि एम सीरीज के अंदर भी जो है वो आप गुड लॉक किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हो और उसकी सारी फीचर्स जो हैं वो आप यूज कर पाओगे Samsung Galaxy M31s के ऊपर। तो अगर वीडियो देखनी है तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि वो वाली वीडियो आप मिस ना करो। दिनेश कुमार ओम पूछते हैं कि साउंड क्वालिटी कैसा है, ईयरफोन है? तो नहीं भाई, ईयरफोन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता, कोई भी यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट कवर देखने को नहीं मिलता, स्क्रीन के ऊपर जो प्री अप्लाइड जो प्रोटेक्शन आती है वो भी देखने को नहीं मिलती। एंड वहीं पे बात करूं अगर मैं साउंड क्वालिटी की, तो साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा बढ़िया यार यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। डिसेंट साउंड क्वालिटी में बोलूंगा, बढ़िया स्पीकर्स यहाँ पे दिए गए हैं। एंड डॉल्बी एटमॉस का जो सपोर्ट है वो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो साउंड क्वालिटी के लिए मुझे कोई भी यहाँ पे नुक्स जो है मैं बोलूँ तो नहीं लगा इस फोन के अंदर। The next big question is कि क्या हमें M31s के अंदर कैमरा टू API का सपोर्ट देखने को मिल जाता है? तो जी हाँ, यहाँ पे आपको कैमरा टू API का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जी कैम आप इसके अंदर इंस्टॉल कर पाओगे। जल्दी ही मैं ट्राई करूंगा, अगर मुझे कोई अच्छा सा मोड मिलता है जी कैम का तो मैं उसकी वीडियो शेयर करूंगा आप लोगों के साथ भी। तो ट्राई करते हैं अभी के लिए। उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है कि फ्रंट कैमरा जो है वो क्या हमें सोनी का देखने को मिलता है या फिर सैमसंग का देखने को मिलता है। तो भाई जो बैक कैमरा सेंसर है वहां पे सिर्फ आपको सोनी का सेंसर दिया गया है, बाकी जो फ्रंट कैमरा है वो आपको सैमसंग का ही देखने को मिलता है। बाय डिफॉल्ट कुछ भी उसमें सैमसंग ने मेंशन नहीं किया कि कौन सा सेंसर वगैरह उन्होंने यहाँ पे आपको लगा के दिया है फ्रंट कैमरा के अंदर। अखिल फिर आगे यहाँ पे पूछते हैं कि bro is there any advantage of type C to type C data cable, because यहाँ पे we can't connect this phone to our laptop और पीसी फॉर डाटा ट्रांसफर। देखो ऐसा है कि आप कनेक्ट कर सकते हो, जो आजकल के नए पीसी कंप्यूटर आते हैं उनके अंदर आपको टाइप सी कनेक्टर का एक पोर्ट देखने को मिलता है, जैसे आपको यूएसबी का पोर्ट देखने को मिलता है। बट अगर आपके पास नहीं है तो आप एक USB type A to type C connector भी ले सकते हो जो आप अपने कंप्यूटर में लगा सकते हो। एंड हाँ यार, बेनिफिट जो है वो आपको देखने को मिलता है, इससे आपकी जो डाटा ट्रांसफर की स्पीड है वो बढ़ जाती है एंड जो चार्जिंग स्पीड है वो भी अच्छी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है type A to type C के कंपैरिजन में। सो, दोस्तों बस यही थे आपके कुछ सवाल और मेरे जवाब। I hope कि वीडियो हेल्पफुल रही होगी, because यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस आए थे मुझे, जो भी आप लोगों के मन में क्वेश्चंस पैदा हुए थे उनके रिगार्डिंग मैंने पूरा ट्राई किया आपका आंसर करने का। बाकी यार वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना दबा के, एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।